ये akashvani है। अब आप विमलेंदु पांडे से समाचार सुनिए। लोकसभा चुनाव के दूसरे चरण के लिए नामांकन दाखिल करने का आज अंतिम दिन है। इस चरण में बाहरी मणिपुर लोकसभा क्षेत्र के साथ 12 राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों की 88 लोकसभा सीटों पर चुनाव होंगे। बाहरी मणिपुर निर्वाचन क्षेत्र के एक हिस्से के पहले चरण में मतदान होगा। केरल की 20, कर्नाटका की 14, राजस्थान की 13, उत्तर प्रदेश और महाराष्ट्र की आठ आठ, मध्य प्रदेश की सात, असम और बिहार की पांच पांच, पश्चिम बंगाल और छत्तीसगढ़ की तीन तीन सीटों पर इस चरण में वोट डाले जाएंगे। इसके अलावा त्रिपुरा और जम्मू कश्मीर में भी इस चरण में मतदान होगा। दूसरे चरण का मतदान 26 अप्रैल को होगा। जम्मू कश्मीर को छोड़कर सभी राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों में नामांकन की जांच 5 अप्रैल को होगी। जम्मू कश्मीर में 6 अप्रैल को पर्चों की जांच की जाएगी। भारतीय जनता पार्टी के वरिष्ठ नेता और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने बिहार में लोकसभा चुनाव के लिए राष्ट्रीय जनतांत्रिक गठबंधन एनडीए के प्रचार की औपचारिक शुरुआत की। श्री मोदी ने जमुई जिले के बल्लोपुर में जनसभा को संबोधित किया। श्री मोदी ने कहा कि एनडीए सरकार भारत को विकसित देश बनाने के लिए पूरे प्रयास कर रही है। उन्होंने कहा कि भारत अब विश्व की पांचवीं बड़ी अर्थव्यवस्था है। श्री मोदी ने कहा कि भारत ने आतंकी गतिविधियों में शामिल और ऐसी गतिविधियों को समर्थन देने वालों को करारा जवाब दिया है। जमुई के साथ गया, औरंगाबाद और नवादा में पहले चरण में 19 अप्रैल को मतदान होगा। भारतीय जनता पार्टी के वरिष्ठ नेता तथा सूचना और प्रसारण मंत्री अनुराग सिंह ठाकुर ने आज बेंगलुरु दक्षिण से भाजपा उम्मीदवार तेजस्वी सूर्या की रैली को संबोधित किया। इस अवसर पर श्री ठाकुर ने कहा कि कांग्रेस के एक साल के शासन में बेंगलुरु को पानी की भारी कमी का सामना करना पड़ रहा है। उन्होंने कहा कि ये शहर मुंबई के बाद दूसरा सबसे अधिक कर राजस्व देने वाला शहर है और ये अब पानी की कमी का सामना कर रहा है। उन्होंने कहा कि एम्स, आईआईएम, हवाई अड्डे, मेट्रो और एक्सप्रेसवे की कनेक्टिविटी संख्या बढ़ गई है और इकतालीस नई वंदे भारत रेलगाड़ियां शुरू की गई हैं। कांग्रेस के वरिष्ठ नेता सोनिया गांधी और केंद्रीय मंत्री अश्विनी वैष्णव ने आज राज्यसभा सांसद के रूप में शपथ ली।
राज्यसभा के सभापति जगदीप धनखड़ ने उन्हें शपथ दिलाई। भारतीय जनता पार्टी के आरपीएन सिंह, जनता दल यूनाइटेड के संजय कुमार झा और कांग्रेस के अजय माकन ने भी शपथ ली। कांग्रेस प्रवक्ता गौरव वल्लभ आज भारतीय जनता पार्टी में शामिल हो गए। उन्हें भाजपा महासचिव विनोद तावड़े की उपस्थिति में पार्टी में शामिल किया गया। इस मौके पर बिहार कांग्रेस के पूर्व अध्यक्ष अनिल शर्मा भी भाजपा में शामिल हुए। असम के मुख्य चुनाव अधिकारी अनुराग गोयल ने कहा है कि आगामी लोकसभा चुनाव पारदर्शी और निष्पक्ष तरीके से कराने के लिए राज्य पूरी तरह से तैयार है। श्री गोयल ने कहा कि निर्वाचन आयोग ने चुनाव को सुचारू रूप से संपन्न कराने के लिए सभी संवेदनशील मतदान केंद्रों की वेबकास्टिंग और आधुनिक तकनीकी का उपयोग करने की व्यवस्था की है। राष्ट्रपति द्रौपदी_मुर्मू आज मुंबई के भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान आईआईटी में सीएआर टी सेल थेरेपी राष्ट्र को समर्पित की। कैंसर के इलाज के लिए इसका उपयोग होगा। इस थेरेपी को आईआईटी_बाम्बे और टाटा मेमोरियल सेंटर के संयुक्त प्रयास से विकसित किया गया है। अग्नि प्राइम मिसाइल का कल ओडिशा से सफलतापूर्वक प्रक्षेपण किया गया। ये प्रक्षेपण ओडिशा के डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम द्वीप से परीक्षण सामरिक बल कमान एसएफसी तथा रक्षा अनुसंधान और विकास संगठन के सहयोग से किया गया। इसके साथ ही ये समाचार बुलेटिन समाप्त हुआ।